नमस्कार, जय हिंद, स्वागत है आपका ONLY UPSC पर। बहुत ही गंभीर चर्चा हमको करनी चाहिए वर्तमान में, क्योंकि एक बहुत बड़ा जो है देश में माहौल बन रहा है जम्मू कश्मीर को लेकर के। पुनः जम्मू कश्मीर चर्चा का विषय लगातार बना रहा है और अभी भी बना हुआ है, और खासकर आज जिस दिन मैं क्लास रिकॉर्ड कर रहा हूँ उस दिन भी बना हुआ है। तो हमें राजनीति से बचना है, लेकिन हमें उन बातों पर, उन मुद्दों पर ध्यान जरूर देना है जो हमारी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं। परिसीमन की बात हो रही है तो परिसीमन क्या है, परिसीमन आयोग क्या है, परिसीमन का कार्य क्या है, परिसीमन का अर्थ क्या होता है, और वर्तमान में जो, जो है आप टीवी में देख रहे होंगे, न्यूज़ में देख रहे होंगे कि परिसीमन को लेकर के या जम्मू कश्मीर में कुछ बड़ा होने वाला है, ऐसा खूब चल रहा है, ठीक है। तो उसमें जो अपने काम की चीज़ है वो मैं निकालूंगा और इस वीडियो में आप पढ़ेंगे परिसीमन को, ठीक है। तो परिसीमन जैसा कि अपने अर्थ से स्पष्ट है, परिधन सीमन यानी कि सीमा का मतलब होता है किसी चीज़ को घेरना, किसी की बाउंड्री बनाना। तो जब किसी के सीमा की पुनः परिभाषा की जाए तो उसे परिसीमन कहते हैं, ठीक है। डीलिमिटेशन यानी कि जो उसका लिमिट है उसको फिर से डिकोड करना, उसको जो है एक नई परिभाषा में गढ़ना, ठीक है। अब इसका अर्थ जो है किस प्रकार होता है लोकसभा और विधानसभा के सीटों को लेकर के, वही बात आपको समझना है, ठीक है। तो सबसे पहले इसका अर्थ, तो इसका अर्थ आपने समझा कि क्या होता है, सीमाओं का पुनः परिभाषित करना, सीमाओं को फिर से परिभाषित करना ही परिसीमन है, ठीक है। इसका कार्य क्या है, तो इसका कार्य ये है कि जो लोकसभा है आपके देश की और जो उसका क्षेत्र होता है, तो लोकसभा के क्षेत्र में कितनी जनसंख्या होनी चाहिए, या जो विधानसभा है जो राज्यों का प्रतिनिधित्व करती है उसके एक विधानसभा की कितनी जनसंख्या होनी चाहिए, इसको निर्धारित करने के लिए ही परिसीमन किया जाता है। और ये क्यों किया जाता है, क्योंकि आप जानते होंगे कि किसी स्टेट में जनसंख्या ज़्यादा है, किसी में कम है, ठीक है। तो ये कैसे निर्धारित हो कि कहाँ पर कितनी सीटें होंगी, इसीलिए परिसीमन किया जाता है। जैसे उत्तर प्रदेश की जनसंख्या 20 करोड़ से ऊपर है, ठीक है, 2011 की जनगणना के अनुसार लगभग 20 करोड़ था। वहीं अगर आप सिक्किम देखेंगे तो बहुत कम है, जम्मू कश्मीर देखेंगे तो उसका स्थिति अलग है, दिल्ली का स्थिति अलग है। तो इसलिए पूरे देश को और उसके जो छोटे-छोटे एक खंड हैं उनको बराबर का प्रतिनिधित्व मिले संसद के सदन में और उस स्टेट के सदन में, इसीलिए परिसीमन किया जाता है। इसके अलावा जो एस सी एस टी समुदाय है, ठीक है, उनका बराबर प्रतिनिधित्व हो सके, यह भी परिसीमन का एक उद्देश्य होता है। तो यह है परिसीमन आयोग का कार्य, ठीक है। अब बात थोड़ा सा ये कर लेते हैं कि उसका गठन कैसे होता है, परिसीमन आयोग का गठन कैसे होता है। तो बहुत सिंपल सी बात ही, एक संवैधानिक अवधारणा है। संविधान के अनुच्छेद 82 के तहत इसका गठन किया जाता है। कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। राष्ट्रपति करता होगा तो किसके इशारे पर करता होगा? सरकार के इशारे पर करता है, यानी कि जो केंद्र सरकार का जो मंत्रिमंडल जो इशारा करता है उसी के आधार पर करता है। ठीक है, तो राष्ट्रपति इसका क्या करता है, इसका गठन करता है और उसके बाद में इनका काम क्या है कि लोकसभा और विधानसभा के लिए ये क्षेत्रांकन करते हैं। ठीक है, कि इतने जो है एरिया के लोग फला लोकसभा में होंगे, इतने के दूसरे लोकसभा में होंगे। ठीक है, और जैसे जैसे जनसंख्या आगे बढ़ती जाती है तो सीटों की संख्या भी बढ़ जाती है या उसका दायरा बढ़ा लिया जाता है, जो भी उचित होता है उसको बढ़ा लिया जाता है। ठीक है, कितनी बार आपके देश में परिसीमन हुआ है यह भी आपको जानना चाहिए। तो आपके देश में जो पहला संसदीय चुनाव होता है उन्नीस सौ बावन में होता है। तो पहला जो आपका परिसीमन हुआ उन्नीस सौ बावन में हुआ, दूसरा उन्नीस सौ तिरसठ में हुआ, तीसरा उन्नीस सौ तिहत्तर में हुआ और चौथा हुआ आपका सन 2002 के नियम के अनुसार 2008 में। ठीक है, सन 2000 में, सन 2002 में एक परिसीमन आयोग का गठन किया गया, लेकिन तत्कालीन सरकार ने उसको लागू नहीं किया और बात पहुंच गई 2007 तक। 2007 में जब सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को डंडा किया, उस वक्त मनमोहन सिंह की सरकार थी, तब जाके 2008 में परिसीमन किया गया। तो ये परिसीमन की जो है, जो उसका इतिहास है, कितनी बार परिसीमन हुआ है। इसके अलावा उन्नीस सौ पंचानबे में भी एक परिसीमन हुआ था जम्मू और कश्मीर में। तो आप कहेंगे कि आप तो जो है चार ही बता रहे हैं, तो फिर उन्नीस सौ पंचानवे कहाँ गया? तो आपको मैं याद दिला दूं कि 5 अगस्त उन्नीस दो हज़ार उन्नीस से पहले जम्मू कश्मीर को धारा 370 के तहत स्पेशल स्टेटस मिलता था। ठीक है, भारत से, भारत के बाकी जो राज्य है, बाकी जो क्षेत्र है, उससे अलग स्टेटस मिलता था। लेकिन तत्कालीन नरेंद्र मोदी सरकार ने उसको खारिज किया, यानी कि जो उसका विशेष जो उसको सुविधा मिलती थी उसको खारिज किया और उसके बाद में वो एक सामान्य स्टेट जैसे इंडिया में है उस तरीके से वो काम करने लगा। तो होता क्या था कि जब केंद्र लेवल पर होता था, यानी कि लोकसभा का जब परिसीमन होता था, तब जम्मू कश्मीर का भी साथ में हो जाता था। लेकिन जब राज्य का परिसीमन हुआ विधानसभा के लिए, तो जम्मू कश्मीर स्वतंत्र था उस वक्त अपना परिसीमन खुद करने के लिए। इसीलिए उन्नीस सौ पंचानवे में जम्मू कश्मीर में परिसीमन किया गया था। ठीक है, अब समझते हैं कि वर्तमान में क्या मुद्दा है, क्यों ये चर्चा का विषय बना हुआ है। तो ये चर्चा का विषय बना हुआ है 2019 से ही। किस, कब से? 2019 से। 2019 को लोकसभा में जब और आपकी राज्यसभा में या यूं कहें कि संसद ने जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम लागू कर दिया, उसके बाद से ही जो है ये कहा जाने लगा कि अब वहां पर परिसीमन करना पड़ेगा, क्योंकि जम्मू कश्मीर को बांटा किसमें गया, जम्मू कश्मीर को एक यूटी बनाया गया और लद्दाख को भी एक यूटी बनाया गया। लेकिन जम्मू कश्मीर जो यूटी बना वो दिल्ली और पुडुचेरी के तरीके से बना कि वहां पर चुनाव होंगे, लेकिन लद्दाख में विधानसभा के चुनाव नहीं होंगे। वो आपका जो यूटी है वो अंडमान की तरह है, ठीक है, तो उसका जो स्वरूप है वो अलग है। लेकिन जो जम्मू और कश्मीर है वहां पर विधानसभा के चुनाव होंगे, ठीक है। तो अब जरूरत थी कि फिर से उसका परिसीमन किया जाए, ठीक है, क्योंकि जो राज्य के चुनाव का परिसीमन है वो बाकी भारत के राज्यों के अनुसार नहीं है, और जरूरी है, परिसीमन का काम ही यही होता है कि पूरे देश की जनसंख्या को बराबर बराबर प्रतिनिधित्व मिल सके, ठीक है। तो इसलिए परिसीमन की बात की जा रही है। तो होता यह है कि जो है जब जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम लागू हो जाता है, उसके बाद ही सुप्रीम कोर्ट की रिटायर्ड जज रंजना प्रकाश देसाई के नेतृत्व में एक परिसीमन आयोग का गठन किया जाता है, जिसे काम दिया जाता है जम्मू कश्मीर, असम, अरुणाचल, नागालैंड और मणिपुर, इन राज्यों का परिसीमन करने के लिए। अब आपके दिमाग में एक सवाल होगा कि गुरुजी ये बताइए कि आप कह रहे हैं कि जम्मू कश्मीर का स्पेशल स्टेटस था, इसलिए उसने जो है परिसीमन अपना अलग से किया था, तो ये जो बाकी हैं असम जिसके मुखिया वर्तमान में हिमंत बिस्वा शर्मा हैं, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड और मणिपुर, इनका क्यों किया जा रहा है परिसीमन? क्या ये भारत से अलग थे या इनको भी स्पेशल स्टेटस मिलता था? तो इसका जवाब है नहीं। यहाँ पर परिसीमन उस टाइम पर इसलिए नहीं किया गया क्योंकि यहाँ पर हिंसा का डर था, वायलेंस का डर था। ये लोग अपने रीजनल आइडेंटिटी को लेकर के बहुत ही ज़्यादा एक कह सकते हैं कि एक अल्पसंख्यक चेतना में रहते हैं, क्योंकि छोटे-छोटे समुदाय में होते हैं और इनको डर होता है कि इनके प्रतिनिधित्व में कहीं कोई कमी ना आ जाए, ठीक है। तो उस वक्त जब ये हो रहा था परिसीमन, तो वहाँ की स्थितियाँ सामान्य नहीं थीं, इसीलिए इन स्टेट्स में भी परिसीमन को लागू नहीं किया गया था। लेकिन अब रंजना प्रकाश देसाई के नेतृत्व में जो आयोग बना है उसकी जिम्मेदारी है कि जम्मू कश्मीर के साथ साथ असम, अरुणाचल, नागालैंड और मणिपुर का इनको परिसीमन करना है, डिलिमिटेशन करना है, ठीक है। ये काम इनको मिला है। ये काम इनको पूरा करना था 5 मार्च 2022 को, ठीक है। 5 मार्च 2022 को इनको ये काम पूरा करना था, सॉरी 2021 को, माफ करना, ये 2021 होगा, 22 नहीं।
5 मार्च 2021 को इनको पूरा करना था, लेकिन आप जानते हैं कि देश और दुनिया दोनों कोरोना पैंडेमिक से अभी भी जूझ रहे हैं, तो ये काम भी ठंडे बस्ते में पड़ा रहा। लेकिन जैसे ही दूसरी लहर भारत में कमजोर पड़ी तो काम फिर से चल निकला, चल पड़ा। ठीक है, तो काम तो भी पूरा हो नहीं पाया है, इसलिए इसको एक्सटेंशन दिया गया। कितने समय का? एक साल का एक्सटेंशन दिया गया है इस परिसीमन आयोग को कि आप हर हाल में 6 मार्च 2022 तक अपना रिपोर्ट दे दें। ठीक है, तो ये जो है वर्तमान स्थिति है जम्मू कश्मीर के परिसीमन की और उसके साथ साथ असम, अरुणाचल, नागालैंड और मणिपुर के परिसीमन की। ठीक है, थोड़ा सा इसमें, अ, संब-, जो, अ, संविधान के जान-, बारे में जानकारी नहीं रखते हैं या जिन्होंने राज्य व्यवस्था की क्लासेस नहीं की हैं, ये परिसीमन वगैरह मैंने सब क्लास में पढ़ाया आपको। ठीक है, अ, आप ONLY UPSC के प्लेलिस्ट में जाएंगे पॉलिटी वाले में तो उस, उसमें आपको पूरा मिल जाएगा। लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूं थोड़ा सा कि जो परिसीमन आयोग होता है उसका जो अध्यक्ष होता है वो कोई रिटायर्ड जज होता है जो न्यूली रिटायर्ड हुआ हो। ठीक है, इसके अलावा जो निर्वाचन आयोग के मुखिया होते हैं, ठीक है, वो इसके सदस्य होते हैं और उसके साथ-साथ जिन राज्यों का परिसीमन हो रहा है उसके जो चुनाव आयुक्त हैं वह भी इसके सदस्य होते हैं। इसके अलावा जो निर्वाचन आयोग का मुखिया है वो जब किसी को रिकमेंड करता है तो वह भी इसका सदस्य बन जाता है। इसके अलावा 10 सहायक सदस्य भी होते हैं, 10 सहायक सदस्य होते हैं। ये कैसे काम करते हैं? तो ये जो सहायक सदस्य होते हैं ये नेता लोग होते हैं। ठीक है, क्योंकि आप कर क्या रहे हो, आप लोकसभा और विधानसभा के क्षेत्रों को बदल रहे हो। इससे प्रभाव किस पर पड़ता है? राजनीति पर पड़ता है, वोट पर पड़ता है। कैसे? एग्जाम्पल से समझिए। मान लीजिए कि ये कोई लोकसभा है जिसका जो डेमोग्राफी है वो इस प्रकार है कि हिंदू वोट वहां पर 30% है, मुस्लिम वोट वहां पर 40% है, ठीक है, 40 30 70 हो गया। इसके अलावा मान लीजिए जो अन्य समुदाय के वोट हैं उनका प्रतिशत 30 है कुल मिलाकर के। ठीक है, अब ये मान लीजिए कोई डेमोग्राफी का एक, अ, स्ट्रक्चर है भारत की किसी लोकसभा क्षेत्र में। अब इसको एग्जाम्पल समझिए, मान लीजिए दो पॉलिटिकल पार्टी है, एक बीजेपी है और दूसरी पॉलिटिकल पार्टी आपकी कांग्रेस है, जो यहाँ पर जो है अपना चुनावी फाइट करती है। अब होगा क्या कि आमतौर पर आप देखते हैं कि भारत के मुसलमानों में बीजेपी को लेकर के एक जो है एक तंग सोच है उनका, वो नहीं पसंद करते हैं, ये उनकी अपनी पर्सनल जो भी है उस पर हम बात नहीं करेंगे। तो मान लीजिए कि जो मुस्लिम वोटर है ये बीजेपी की तरफ कन्वर्ट नहीं होता है। अब इसको, अब मान लीजिए फिर से परि-, परिसीमन करना है, इस क्षेत्र को बांटना है, तो होगा क्या कि अगर ऐसा क्षेत्र कटे कि जो ये 40% मुस्लिम मेजॉरिटी वाला जो क्षेत्र था इसमें से 35% कट करके किसी दूसरे लोकसभा में चला जाए, सोचिए इसको, तो क्या होगा कि ये पाँच फीसदी बचेंगे और यहाँ पर क्या होगा कि जो मुस्लिम मतदाता है उनकी संख्या कम हो जाएगी और दूसरे समुदाय की संख्या ज़्यादा हो जाएगी। तो मेरा इस समझाने का तात्पर्य सिर्फ ये था कि इससे वोट पर, पॉलिटिक्स पर, डेमोग्राफी पर अच्छा खासा असर पड़ता है, इसीलिए राजनीति भी इसमें इन्वॉल्व होती है। ठीक है, तो यहाँ पर दस सदस्य सहयोग के लिए जोड़े जाते हैं जो पर्टिकुलर राज्य के होते हैं। ठीक है, उसमें पांच लोकसभा के होते हैं और उसके अलावा पांच विधानसभा के होते हैं। लेकिन ये प्रभावकारी नहीं होते, इनका प्रभाव बहुत ज़्यादा नहीं होता है कि ये आयोग के फैसले में कोई बदलाव कर सकते हैं। ये अपना विचार रख सकते हैं, अपना राय रख सकते हैं और आयोग बिल्कुल भी उसको मानने के लिए बाध्य नहीं होता है। हाँ, जब वो अपने रिपोर्ट को भारत सरकार के गजट में छपवाता है या राजकीय गजट में छपवाता है या किसी दो प्रतिष्ठित न्यूज एजेंसी में छपवाता है, उस वक्त उसकी एक बाध्यता इतनी सी है कि जो ये सदस्य हैं इनके विचार को रखना पड़ता है, वो चाहे पक्ष में हो या विपक्ष में हो, बस इतनी जिम्मेदारी आयोग की है। बाकी आयोग अपना काम करने के लिए स्वतंत्र है, वो एक संवैधानिक निकाय है, उसके कार्य पर किसी भी प्रकार का क्वेश्चन कोर्ट में, में, कोर्ट में भी उठाया नहीं जा सकता है। ठीक है, यानी कि उसको पूरी आज़ादी मिली हुई है अपना जो उसका काम है करने के लिए। ठीक है, तो ये है पूरा परिसीमन आयोग। इससे क्या होगा कि जो जम्मू कश्मीर, विशेषता बात किसकी हो रही है, जम्मू कश्मीर की हो रही है, तो यहाँ पर थोड़े से बदलाव होंगे। बदलाव किस प्रकार होंगे, वर्तमान में एक सौ सात सीट हैं जम्मू एंड कश्मीर का, जो जिसकी बात करें जो घाटी है, यानी कि लद्दाख वाले पार्ट को छोड़ दें तो वर्तमान स्थिति कितनी है, एक सौ सात है। ठीक है, इस एक सौ सात में से जो चौबीस सीटें हैं ये पाक अधिकृत कश्मीर के लिए सुरक्षित रखी गई हैं, यानी कि इन पर चुनाव नहीं हो पाते हैं। हम ऐसा मानते हैं कि पाकिस्तान ने उस पर कब्जा करके रखा है, जिस दिन वो छोड़ेगा या हम उसे छीन लेंगे, हम वहां पर चुनाव करवाएंगे, और ये चौबीस सीट इसीलिए हम रखते हैं। ठीक है, लेकिन इस परिसीमन के बाद में इस इन सीटों की संख्या एक सौ चौदह हो जाएगी। कितनी, एक सौ चौदह हो जाएगी। ठीक है, पहले ये सीटें यानी कि इकतीस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस से पहले जब राज्य पुनर्गठन अधिनियम नहीं लागू हुआ था, उससे पहले ये सीटें एक सौ ग्यारह हुआ करती थी, जिनमें से चार सीटें कट करके चली गई लद्दाख के हिस्से में। ठीक है, तो वो चूंकि पार्ट कट गया इसलिए चार सीटें कटी और ये एक सौ सात है, लेकिन परिसीमन के बाद में इसको एक सौ चौदह करना है, तो ये वहाँ के विधानसभा का नंबर होगा। ठीक है, तो ये है पूरा मामला परिसीमन आयोग, उससे संबंधित जम्मू कश्मीर और उसके साथ साथ ये भी हैं। ये थोड़ा सा आप याद रखिएगा, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत महत्वपूर्ण है, पूछा जा सकता है कि जम्मू कश्मीर के साथ साथ किसका परिसीमन और किया गया था, तो ये आप याद रखेंगे, असम, अरुणाचल, नागालैंड और मणिपुर का। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, शेयर आप लोग नहीं करते हैं, ये थोड़ा सा एक शिकायत वाला बात है। आप लोग तो हमसे बहुत सारी शिकायत करते हैं, लेकिन हम आपसे एक, एक ही शिकायत कर रहे हैं कि शेयर आप ज़रूर कीजिए, ठीक है, क्योंकि इससे और कई लोगों के पास पहुंचेगा, वो भी जान पाएंगे, ज्ञान बढ़ेगा। और अगर कोई आपके मन में संदेह सवाल है तो comment कर दीजिए। इसके अलावा जो हमारा दूसरा चैनल है ओनली सरकारी एग्जाम, उसको भी लाइक कर लीजिए। वहाँ पर वेरियस एग्जाम की तैयारी होती है, जो छोटे मोटे बड़े सारे एग्जाम होते हैं उनकी तैयारी कराई जाती है एकदम फ्री में, वहाँ भी कोई चार्ज आपसे नहीं लिया जाता है, तो उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।